आज की इस वीडियो में हम जानेंगे HTML elements के बारे में HTML element, HTML tags और content का combination होता है यानि opening HTML tag और closing HTML tag तक सब कुछ एक HTML element ही होता है एक start HTML tag and HTML tag और इनके बीच content को सामूहिक रूप से HTML element कहते है HTML में मुख्यताहा दो प्रकार के tag का प्रयोग किया जाता है पहला container tag, दूसरा empathy tag, container tag ऐसी tag जो चोड़े में प्रयोग किया जाते है अर्थात ऐसी tag जिन्हें सुरू इबंबंद किया जाता है वे container tag जलाते हैं उधारा निम्न हैं जैसे less than be greater than tag character को बूल्ड करना प्रयोग करता है जबकि less than slash be greater than tag बूल्ड को समाप्त करता है ये closing tag और opening tag जैसे ही होते हैं लेकिन closing tag के साथ slash का प्रयोग किया जाता है इसलिए ऐसे tag जो आन एवं आप किये जाएं container tag कहलाते हैं empty tag और non container tag इस प्रकार के tag अकेले ही प्रयोग किये जाते हैं जोड़े में नहीं ये business कार्यों के लिए प्रयोग किये जाते हैं जैसे less than img greater than tag का प्रयोग बेपेज में image डालने के लिए किया जाता है less than img greater than tag का कोई closing tag नहीं होता है इसी तरह less than br greater than tag का प्रयोग लाइन ब्रेक करने के लिए किया जाता है एवं less than br greater than tag का कोई भी closing tag नहीं होता है झालने के लिए जाता है